36 गार की माताओं बेहनों के लिए मेहतारी न्याई योजना लागू करेंगे जिसमें प्रती सिलिंडर के रीफिल करने पर रीफिल करने पर 500 रुपे की सबसीडी आपको दी जाएगी कॉंग्रेस सरकार बनते ही प्रदेश के 49 लाक 63 हजार उप भुगताओं में से 42 लाक उप भुगताओं जिनकी खपत 200 यूनिट बिजली से कम है उनका बिजली बिल पूरी पूरी तरह से माफ होगा बाकी साथ लाक 63 हजार उप भुगताओं को 200 यूनिट तक बिजली मुफ्थ मिलेगी महिलाओ द्वारा संचालिट स्वैं सहायता समू के कर्ज को माफ किया जाएगा और महिलाओ द्वारा सक्षम योजना अंतरगत लिये गए रिन को भी माफ किया जाएगा साथ सा नए ग्रामीन और योगिक पार्क बनेंगे अभी तीन सो पार्क हैं आगे एक हजार ग्रामीन और योगिक पार्क हो जाएगे राज के सभी छे हजार सरकारी हायर सेकंडरी और हाइ स्कूल को स्वामी आत्मानंद इंग्लिश और हिंदी मीडियम स्कूलों में अपग्रेड किया जाएगा बहुत बढ़िया घोचना है यह है सडक दुर्घटना और अनिया कस्मिक दुर्घटनाओं के लिए में 36 गार निवासियों को निशुक स्वास की सुविधा मिलेगी परिवहन व्यवसाई से जुड़े 6000 से अधिक वाहन मालिकों के 2018 तक से 726 क्रोड राशी के बकाया मोटर यान टैक्स ब्याज के कर्ज की माफी की जाएगी सरकार बनते ही किसानों से तीवरा को भी MSP में MSP में खरीदा जाएगा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24